हे चैंपियंस, क्या हाल चाल है? दिस इज प्रेम यार, welcome back to another important video of class 9th science. और इस बार क्लास 9th के साइंस का एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसको हम वर्क एंड एनर्जी कहते हैं, इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। वैसे आज की इस वीडियो में आपने वर्क एंड एनर्जी पढ़ी है नहीं पढ़ी है कोई फर्क नहीं पड़ता। इस वीडियो को अगर देख रहे हो तो इस चैप्टर में जितनी भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है प्लस इन फॉर्मूला पर बेस्ड जितनी भी Numericals आपके NCERT बुक में दिए हैं, चाहे वो एक्सरसाइज के हों चाहे वो एग्जाम्पल के हों, दोनों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, वो भी एनिमेटेड फॉर्म में मेरे दोस्त। तो मजा आएगा यार ये चैप्टर पढ़ने में। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना मेरे दोस्त और बेल आइकन को जरूर दबा दो ताकि मैं तुम्हें ना रेगुलरली दिखता रहूं, ठीक है। So without wasting much of your time चलते हैं अपने पहले स्लाइड की तरफ। तो फॉर्मूला नंबर वन जो इस चैप्टर में है वो है वर्क डन का। तो वर्क डन का क्या फॉर्मूला हो सकता है? Work done by a constant force. जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, ये लड़की क्या कर रही है, कांस्टेंट फोर्स लगा रही है, लगातार फोर्स लगा रही है इस टॉय को खींचने में, जिसकी वजह से कुछ फोर्स लग रहा होगा और फोर्स लगने की वजह से ये जो टॉय कार है ये थोड़ी दूर तक मूव भी करी होगी। तो हमें एक चीज पता चल गया, वर्क डन यानी काम करने में दो चीजें लगाई जाती हैं, एक तो फोर्स और एक तो डिस्टेंस, ये दोनों चीज पता चल गया। तो बस यही तो है मेरे भाई फॉर्मूला। क्या है वर्क डन का formula? Force into displacement. Force को हम छोटा एफ और डिस्प्लेसमेंट को हम छोटा एस लिखते हैं, राइट। तो जब भी वर्क डन आपसे कैलकुलेट करने के लिए बोले तो देखो फोर्स दिया गया रहेगा और डिस्प्लेसमेंट दिया रहेगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। नहीं समझ में आ रहा है, आगे न्यूमेरिकल चलते हैं। पहला न्यूमेरिकल भाई साहब इसमें क्या बोल रहा है, फोर्स दिया गया है, डिस्प्लेसमेंट दिया गया है, आपको बस इतना पता करना है वर्क डन क्या है इस केस में। वर्क डन का फॉर्मूला क्या है, मैंने अभी बताया पीछे, ये देखो वर्क डन का formula force multiplied by displacement. तो यही फॉर्मूला लगाते हैं, W इक्वल टू छोटा एफ मल्टीप्लाइड बाय डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। अच्छा ठीक है, फोर्स कितना, वन न्यूटन, वन न्यूटन ये फोर्स लगा है, मल्टीप्लाई कर दिया वन मीटर, ये डिस्प्लेसमेंट है इसका, ठीक है, यानी यस। तो मेरे भाई वन इंटू वन वन ही हो जाएगा, तो वन नैनो सॉरी न्यूटन मीटर, क्या यही आंसर होना चाहिए? बिल्कुल, थोड़ी सी और इंप्रोवाइजेशन करनी है। वन न्यूटन मीटर को हम एक नाम देते हैं, जूल कहते हैं। तो एक चीज हमें पता चल गई कि वर्क डन जो होता है ये हम किस में कैलकुलेट करेंगे, इसका एसआई यूनिट क्या होता है वर्क डन का, एसआई यूनिट जूल होता है, ठीक है। क्या होता है? जूल होता है। अब अगर आपको कोई बोले कि जूल को डिफाइन करो तो वन Newton of force is applied for the distance of 1 metre, it's called 1 joule. यानी एक न्यूटन फोर्स लगातार एक मीटर तक लगाया गया है, बस इसी को हम एक जूल कहते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इसी का बड़ा भाई एक और न्यूमेरिकल लेते हैं हम। क्या है? अ फोर्स ऑफ 5 न्यूटन। यहां पर कहा गया है कि एक फोर्स लग रहा है जो कि 5 न्यूटन का है और इस फोर्स की वजह से डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? 2 मीटर हुआ। हम इस पूरे क्वेश्चन को इस एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। हम इस मुक्के से क्या करते हैं, फोर्स लगाते हैं, ठीक है, और फोर्स लगाते हैं 5 न्यूटन का, ठीक है, तेज से इस ईंट पर मारते हैं जिसकी वजह से ये ईंट कुछ दूर तक चली जाती है। कितनी दूर तक? हमारे पास लगभग 2 मीटर तक पहुंच जाती है ये, ठीक है। तो मतलब मैंने मुक्के से फोर्स लगाया 5 न्यूटन का, जिससे ये ईंट डिस्प्लेस होकर यहां पर आ गई, 2 मीटर डिस्प्लेस कर ली इसने। तो अब आपको बताना है कि if the force acts on the object all through the displacement, मान लो ये जो फोर्स है 5 न्यूटन का, ये लगातार लग रहा था, लगातार लग रहा था जब तक ये ईंट 2 मीटर क्रॉस नहीं कर गई तब तक, यानी 2 मीटर तक जाने में लगातार 5 न्यूटन का फोर्स लग रहा था। अब आपसे पूछ रहा है वर्क डन कितना हुआ। बहुत ही आसान है, वर्क डन का फॉर्मूला लगाते हैं एफ मल्टीप्लाइड बाई एस। तो F यानी फोर्स 5 न्यूटन दिया है हमारे पास, ठीक है, और S यानी 2 मीटर दिया है हमारे पास, तो 5 टू ज़ा 10 नैनो सॉरी न्यूटन मीटर, और न्यूटन मीटर को हम जूल भी कहते हैं। तो इसका आंसर 10 जूल होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए मेरे दोस्त, बिल्कुल होना चाहिए, ठीक है। तो आई होप आपको ये दो न्यूमेरिकल वर्क डन कैलकुलेट करने पर आ चुके होंगे, राइट। अच्छा, अब आगे चलते हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट है आपके लिए। इस पूरे वीडियो में हमने इंपॉर्टेंट नोट्स करके भी रखे हैं, ये भी जानना जरूरी है। अगर आपने इस चैप्टर को नहीं पढ़ा है ना तो सारी चीजें समझ में आ जाने वाली है। क्या है important note 1, work done can be positive और निगेटिव। भाई साहब, कभी-कभी जो हम काम करते हैं ना, जो काम करना होता है वो पॉजिटिव वर्क डन भी हो सकता है और निगेटिव वर्क डन भी हो सकता है। अच्छा, इस चीज को समझने के लिए हमने एक आदमी है जो कि ग्राउंड से कुछ उठा रहा है और एक आदमी है जो कि ग्राउंड से सारी चीजें उठा ली है। अब किस किस केस में पॉजिटिव काम हुआ है, किस केस में निगेटिव, ये देखते हैं। देखो सबसे पहले क्या हुआ, इस आदमी ने इसको उठाया, राइट, इसको उठाया, यानी फोर्स किस डायरेक्शन में लगा है बताओ, फोर्स इसने किस डायरेक्शन में लगाया? भाई फोर्स उसी डायरेक्शन में लगाएगा जिस डायरेक्शन में इसको उठाना है, यानी ऊपर के डायरेक्शन में फोर्स लगा है। तो भाई साहब work done in the direction of force जब हो तो इसको हम पॉजिटिव वर्क कहते हैं। मतलब जिस डायरेक्शन में हमने फोर्स लगाया इसी डायरेक्शन में काम हो रहा है तो हम इसको पॉजिटिव वर्क कहेंगे। अच्छा, निगेटिव वर्क क्या होता है? मान लो इसके हाथ से ये छूट जाए, ये उठा रहा है लेकिन ये छूट जाए और नीचे गिर जाए, फोर्स हमने लगाया ऊपर की तरफ लेकिन हाथ से छूट कर ये नीचे गिर गया, तो ये हो जाता है निगेटिव वर्क। कैसे हो जाता है आप देख रहे हो, आपको पता है कि जब इसने हाथ से उठाया है इसको तो एक फोर्स लगता है that is called force of gravity. Force of gravity कहते हैं ना, जो हम लगातार हर चीजों पे लगता है, नीचे खींचता है वो। तो इस केस में क्या हो रहा है, वर्क डन फोर्स के डायरेक्शन के अपोजिट में हो रहा है। हम उठा रहे हैं ऊपर, लेकिन जो ग्रेविटी लग रही है वो नीचे लग रही है, राइट। इस केस में जो हमारा वर्क होता है वो निगेटिव कहलाता है। तो समझ में आया कि काम पॉजिटिव कब कहलाता है, काम निगेटिव कब कहलाता है। जब फोर्स के डायरेक्शन में काम हो रहा हो तब तो पॉजिटिव है, और मान लो हम फोर्स लगा रहे हैं ऊपर, काम हो रहा है नीचे, तब ये निगेटिव वर्क हो गया। तो पॉजिटिव क्या होता है, निगेटिव क्या होता है, इतना समझ में आ गया। चलते हैं अगले स्लाइड पर। इसी से रिलेटेड एक न्यूमेरिकल है। क्या न्यूमेरिकल है, देखो इसने कहा है कि एक पोर्टर है, यानी एक सामान उठाने वाला है, उसने लगभग 15 किलो का सामान ग्राउंड से ऊपर उठाया। देखो ये आदमी है, 15 किलो का सामान इसने ग्राउंड से ऊपर उठाया है, and puts its on its head. अब इसने इस सामान को उठाकर अपने सर पर रख लिया, और अब जमीन और सामान के बीच में जो डिस्टेंस है वो है 1.5 मीटर का। बहुत ध्यान से सुनना, दो बातें बताई गई हैं कि इस बक्से का वजन कितना है, 15 किलो, और इस बक्से को उठाया कितनी दूरी तक है, 1.5 मीटर तक, राइट। अब आपसे पूछ रहा है वर्क डन कितना है मेरे दोस्त, तो मैंने वर्क डन का आपको फॉर्मूला बता रखा है। क्या है वर्क डन का फॉर्मूला? फोर्स, ठीक है, आप छोटा एफ या बड़ा एफ कुछ भी लिख सकते हैं फोर्स को दिखाने के लिए, और उसके बाद एस, यही है। तो फोर्स दिया रहता तब तो कैलकुलेट कर लेते, यहां पर तो मास दिया गया है, ठीक है। A porter lifts a luggage of 15 kg from the ground and puts it on its head. अच्छा, अब यहाँ पर 15 किलो मास दिया गया है, तो फोर्स का एक फॉर्मूला होता है mass into gravity due to जो हमारा ग्रेविटी का वैल्यू होता है 10। हम जी की वैल्यू क्या ले लेते हैं, जी की वैल्यू 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और इसका एग्जैक्ट वैल्यू तो होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड, लेकिन हमारा कैलकुलेशन आसान रहे इसलिए हम इसको 10 मीटर पर सेकेंड ले लेते हैं। क्वेश्चन में भी आपको 10 मीटर पर सेकेंड ही दिया जाता है, राइट। तो फोर्स की वैल्यू m और g होती है और s को s ही रहने देते हैं। M मतलब मास, मास हमारे पास कितना है, 15 किलो, ठीक है, 15 किलो का हमारे पास सामान है ना, मास तो 15 किलो है। अच्छा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितनी लगनी चाहिए, 10। क्यों? क्योंकि g की वैल्यू हमने रखी है यहाँ पर 10, और मल्टीप्लाई किससे करेंगे, डिस्टेंस से, यानी 1.5 से, ठीक है, 1.5 से। तो हमारे पास कितना आ जाता है, 150, ठीक है, और 150 ये आ जाएगा 225 जूल, ठीक है। आप इसको मल्टीप्लाई करके देख लेना, 15 इंटू टेन वन फिफ्टी हो जाता है, और one fifty multiplied by one point five two twenty five joule. This is the आंसर। हमें पता है कि हम वर्क डन को जूल में कैलकुलेट करते हैं, इतना तो पता है ना। तो वर्क डन ये भी पूछा है, इसलिए जूल में हमारा आंसर आया है, राइट। तो देखो कितना आसान था यार, कभी-कभी फोर्स नहीं दिया रहता, आपको सीधा वजन दे दिया जाएगा, तो वजन मास हो जाता है, और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी दिया है तो ठीक है, नहीं तो आप 10 ले सकते हो। इसके लेने की वजह से फोर्स एम जी हो गया मल्टीप्लाइड बाई एस, एम और जी दोनों की वैल्यू रख दी, एस की वैल्यू रख दी, हमने आंसर निकाल लिया, दैट इज 225 जूल। तो आई होप आपको ये समझ में आ रहा होगा, राइट। अच्छा, अ, नहीं समझ में आया तो एक और क्वेश्चन कर लेते हैं जो कि वर्क डन के ऊपर ही है, ठीक है। क्या इसने बोला है? इसने बोला है कि अ पेयर ऑफ बुलॉक्स, यानी दो बैल हैं, और ये दो बैल, ये फ-, ये जो प्लो है इसको खींचने में लगभग 140 न्यूटन का फोर्स लगाते हैं, और जो फील्ड है हमारा वो लगभग 15 मीटर है। यानी ये जो दो बैल दिख रहे हैं आपको, ये खींचने में, इस, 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 इस फार को खींचने में जो फोर्स लगती है वो लग जाती है 140 न्यूटन की। और फार को कितनी दूर तक इन्होंने खींचा? 15 मीटर तक। कितना? 15 मीटर तक की जो लंबाई है खेत की, 15 मीटर तक हमने इस ब्लॉक से ये प्लो खिंचवाया जिसमें फोर्स लग रहा है 140 न्यूटन। अब आपसे बोल रहा है कि कितना वर्क हुआ है, ठीक है। तो वर्क का वही पुराना formula, W equal to F multiplied by S, force दिया गया है 140 न्यूटन, ठीक है, और मल्टीप्लाइड बाई डिस्टेंस भी दिया है 15 मीटर, तो 140 मल्टीप्लाइड बाई 15 हो जाता है हमारा, अ, 2100 और न्यूटन मीटर, या आप इसको चाहो तो 2100 जूल भी कह सकते हो, ठीक है। तो देख रहे हो कितना छोटा छोटा हमारा सोल्यूशन है इसका, कितना छोटा छोटा सोल्यूशन है, बस हमें क्वेश्चन को समझना है मेरे दोस्त। हमने देखा कि भाई साहब दो बैल हैं जिसने फोर्स लगा रहे हैं इतना, और इस फोर्स की वजह से डिस्प्लेसमेंट हुआ इतना, तो हमें दो ही वैल्यू चाहिए थी वर्क कैलकुलेट करने के लिए, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों मिल गई, दोनों को मल्टीप्लाई करके जूल में हमने आंसर निकाल लिया। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, राइट। अच्छा, आप चलते हैं इंपॉर्टेंट नोट नंबर 2 की तरफ। क्या लिखा है? लिखा है कि the energy possessed by an object is measured in terms of its capacity of doing work. एक चीज याद रखना कि इंसान के पास जितनी एनर्जी होगी उसके एनर्जी का पता कैसे चलेगा? भाई साहब जितनी एनर्जी होगी वो इतना ही कैपेबल होगा काम करने के लिए। नहीं समझ में आ रहा है? अच्छा, इस पिक्चर से समझने की कोशिश करो। एक आदमी दिख रहा है आपको, बहुत सा मोटा सा है और बहुत ही थका हारा सा है, आप देख पा रहे हो। एक बात बताओ, तुमको क्या लग रही है, इसकी एनर्जी डाउन लग रही होगी? बिल्कुल, इसकी एनर्जी क्या है, डाउन है, थका हुआ लग रहा है। तो क्या ये काम कर पाएगा? इसकी कैपेसिटी ऑफ डूइंग वर्क क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी ना, क्योंकि इसकी एनर्जी कम है। दूसरा, एक आदमी ये बहुत ही ज्यादा एनर्जेटिक लग रहा है, इसकी एनर्जी बहुत ज्यादा है, तो क्या ये काम ज्यादा कर सकता है? क्या इसकी कैपेसिटी ऑफ डूइंग वर्क ज्यादा है? बिल्कुल। तो जिसकी एनर्जी कम है उसकी कैपेसिटी ऑफ डूइंग वर्क कम है, जिसकी एनर्जी ज्यादा है उसकी कैपेसिटी ऑफ डूइंग वर्क ज्यादा है, मतलब ये ज्यादा काम कर सकता है। तो यही था हमारा इंपॉर्टेंट नोट। क्या था कि भाई जो एनर्जी होता है is always equal to ability of doing work. Energy को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? एबिलिटी ऑफ डूइंग वर्क, कितना काम कर सकता है उतनी ही एनर्जी है उसके अंदर, ठीक है। तो जब एनर्जी को हम वर्क के इक्वल बता रहे हैं तो एनर्जी और वर्क का जो एसआई यूनिट है वो भी सेम होना चाहिए। वर्क का एसआई यूनिट मैंने बताया था ना आपको जूल है, तो एनर्जी का भी एसआई यूनिट क्या होना चाहिए? जूल होना चाहिए, क्योंकि पता है ना एनर्जी और वर्क दोनों इक्वल होते हैं, दोनों सेम होते हैं। भाई जितनी एनर्जी रहेगी आप उतना काम कर पाओगे, एबिलिटी ऑफ डूइंग वर्क आपकी उतनी ही रहेगी जितनी एनर्जी रहेगी। तो जब एनर्जी और वर्क दोनों सेम है तो दोनों का एसआई यूनिट भी सेम होना चाहिए, यानी जूल होना चाहिए। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए भाइयों बहनों? बिल्कुल होना चाहिए। अच्छा, बूझो हमारे लिए कुछ इंटरेस्टिंग बात लेकर आया है। क्या लेकर आया है? इसने कहा कि 1 joule is the energy required to do 1 joule of work. कितनी इंटरेस्टिंग बात है। एनर्जी का भी जो यूनिट होता है वो 1 जूल होता है और वर्क का भी जो यूनिट होता है वो 1 जूल होता है। मतलब कहने का क्या हुआ? कहने का हुआ कि जो एनर्जी एक जूल के बराबर जितनी एनर्जी है, इसका मतलब हम एक जूल के बराबर काम कर पाएंगे। तो energy is equal to ability of doing work. ये नोट याद रहेगा आपको। ये बहुत ही आसान सी चीज मैंने आपको बताई कि इंसान के अंदर जितनी एनर्जी रहेगी वो उतना ही काम कर पाएगा। एनर्जी डाउन रहेगी उसका काम भी कम हो जाएगा, इसकी एनर्जी हाई है तो ये काम भी ज्यादा करेगा, है ना। तो मतलब energy equal to ability of doing work, इसलिए इनका एसआई यूनिट भी सेम है, एसआई यूनिट सेम है। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात इनके बारे में कही गई है कि भाई एक जूल एनर्जी चाहिए होती है एक जूल काम करने के लिए, ठीक है। 1 joule is the energy required to do 1 joule of work. अच्छा, फॉर्मूला 1 तो हमने देख लिया जो कि वर्क डन के ऊपर था, राइट। अब हम देखते हैं फॉर्मूला नंबर 2 जो कि काइनेटिक एनर्जी के ऊपर है। काइनेटिक एनर्जी क्या है एक बात बताओ। देखो आपको दिख रहा होगा कि ये बंदूक आपके सामने है, बंदूक के अंदर आपको ये भी पता होगा क्या है, गोली होती है। बंदूक के अंदर क्या होता है, बुलेट होती है, राइट। अच्छा, अब जब तक ये बुलेट बंदूक के अंदर है तब तक ये इस इंसान का कुछ हो सकता है क्या? बिल्कुल नहीं हो सकता। अच्छा, मान लो हमने बुलेट चला दी, इस इंसान को लग गई, होगा क्या? ये इंसान मर जाएगा।
तो ये बुलेट के चलने की वजह से ये इंसान मरा है, राइट। तो हम ये कह सकते हैं कि जो काम हुआ है वो क्यों हुआ है, by moving bullet. Bullet move नहीं कर रही होती तो ये इंसान मरता नहीं, राइट। जब तक बुलेट बंदूक के अंदर थी ये इंसान खड़ा था, जैसे ही बुलेट बंदूक से निकली इस इंसान को मारा और ये इंसान मर गया, राइट। तो ये मूवमेंट की वजह से क्या हुआ है, ये जो वर्क डन हुआ है, ये आदमी मरा है, ये मूवमेंट की वजह से मरा है, बुलेट के मूवमेंट की वजह से मरा है, राइट। अच्छा, एक और एग्जांपल लेते हैं। ये हवा आप देख पा रहे हो, जब तक हवा नहीं चलती है, जब तक हवा नहीं चलती है क्या पेड़ हिलते हैं क्या? नहीं हिलते। मान लो बहुत तेजी से हवा चलने लगी, क्या होगा, पेड़ ऐसे हिलने लगेगा बिल्कुल। तो ये वर्क डन क्यों हुआ है? ये वर्क डन हुआ है मूविंग विंड की वजह से, यानी चलती हुई हवा की वजह से। तो इन दोनों एग्जाम्पल्स में एक चीज पता चली, जो जो चीज चलती है वो काम कर सकती है, वो वर्क डन कर सकती है, राइट। बिल्कुल, मैं भी तो यही कहना चाह रहा हूं। क्या कहना चाह रहा हूं? Objects in motion possesses energy. जितनी भी ऑब्जेक्ट मोशन में रहती है, चाहे बुलेट की बात कर लें, ठीक है, चाहे बुलेट की बात कर लें, चाहे हम हवा की बात कर लें, अगर कोई भी चीज मोशन में है, चल रही है, तो उसके अंदर एक तरीके की एनर्जी होती है और इसी एनर्जी को हम काइनेटिक एनर्जी कहते हैं, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी क्या होता है और क्यों होता है? ड्यू टू मोशन होता है ये। ये किसी भी ऑब्जेक्ट के चलने की वजह से जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है that is called kinetic energy. समझ रहे हो? मान लो बॉल है एक और इस बॉल को हमने बहुत तेज से फेंका और ये बॉल आ गई एक इंसान को लग गई, तो इसको तो चोट लग जाएगी क्योंकि बॉल क्या कर रहा था, मूव कर रहा था ना, इसके अंदर एक एनर्जी थी मूवमेंट की वजह से। ये कौन सी एनर्जी थी? जी हाँ, ये काइनेटिक एनर्जी थी। तो इतना समझ में आ गया होगा कि काइनेटिक एनर्जी होता क्या है, कि भाई कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी होता है। अब मान लो आपसे बोल दे कि काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करो, कैसे करोगे? देखो, ई के यानी kinetic energy is equal to half M V का स्क्वायर, यानी मास और वेलोसिटी दिया रहेगा तभी हम काइनेटिक एनर्जी निकाल सकते हैं। किसी किसी केस में काइनेटिक एनर्जी दे देता है, मास दे देता है, आपसे वेलोसिटी पूछेगा। किसी किसी केस में मास और वेलोसिटी दिया रहेगा, आपसे काइनेटिक एनर्जी पूछ लेगा। किसी किसी केस में ये ये दिया रहेगा, ये दिया रहेगा, आपसे ये पूछ लेगा, ये दिया रहेगा, ये दिया रहेगा, आपसे ये पूछ लेगा। तो फॉर्मूला यही है। क्या है फॉर्मूला? इसको हमेशा रट लेना। काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करने के लिए अगर फॉर्मूला आता है तो that is half M V का स्क्वायर, यानी हाफ मास इंटू वेलोसिटी, दो चीजें दी रहेंगी तभी काइनेटिक एनर्जी निकल सकती है। तो चलो इस फॉर्मूले पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस लगाते हैं। कह रहा है कि एक ऑब्जेक्ट है जो कि 15 किलो का है। ये ऑब्जेक्ट देख रहे हो आप, ये 15 किलो का है। कितने किलो का है? 15 किलो का ये ऑब्जेक्ट आप देख लो।
Is moving with a uniform velocity, और ये ऑब्जेक्ट चल रही है, चल रही है कितने की स्पीड से चल रही है, 4 मीटर पर सेकेंड। कितनी स्पीड से, 4 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से ये जो बॉल है ये यहां से यहां तक आती है, जो कि कितना, अ, डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस यहां पर नहीं दिया गया है, बस हमें इतना पता है कि ये ऑब्जेक्ट 15 किलो का है और 15 किलो का है, साथ साथ में इस वेलोसिटी से चल रही है। आपसे बोल रहा है कि काइनेटिक एनर्जी पता करो, तो पहले फॉर्मूला लिखते हैं काइनेटिक एनर्जी का क्या है। आ, हमारा फॉर्मूला है काइनेटिक एनर्जी का, एनर्जी, ठीक है, एनर्जी और नीचे के, right, kinetic energy is equal to half multiplied by mass multiplied by velocity का स्क्वायर। तो मास यानी वजन दिया है 15 केजी, वेलोसिटी भी दिया है 4 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो इसको हम कैलकुलेट करते हैं, हाफ मल्टीप्लाइड बाई मास यानी 15 मल्टीप्लाइड बाई वेलोसिटी का स्क्वायर यानी 4 मीटर पर सेकेंड का square, 4 metre per second multiplied by 4 metre per second. तो इसका आंसर क्या आएगा, पहले तो 2 को 2 से कट कर देते हैं, बचा 2, 15 टू ज़ा 30 और 34 ज़ा हो जाता है हमारा, 15 टू ज़ा 30 और 33 ज़ा 90, 34 ज़ा 120, और इसका जो एसआई यूनिट होगा वो हो जाएगा जूल। क्यों? क्योंकि हमें पता है एनर्जी की यूनिट और वर्क डन की यूनिट, इन दोनों की यूनिट सेम होती है बिल्कुल। तो जो काइनेटिक एनर्जी हमारे सामने निकल कर आई वो है 120 जूल। अब हम चलेंगे एक और इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल की तरफ। ये भी आपके NCERT का न्यूमेरिकल है और इसमें पूछ क्या रहा है, what is the work to be done. देखो यार, अभी वर्क टू बी डन यानी कितना काम हुआ ये कैलकुलेट करने का दो फॉर्मूला है हमारे पास। एक तो W into F multiplied by S जो इसका मेन फॉर्मूला है, या वर्क डन हमें पता है एनर्जी के बराबर होता है, ठीक है, जितनी एनर्जी निकलती है उतना ही काम होता है, राइट। तो वर्क डन जहां पर पूछेगा वहां पर हम एनर्जी वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हैं कैलकुलेट करने के लिए, और ये वाला फॉर्मूला तो लगा ही सकते हैं। ये डिपेंड करता है कितनी चीजें दी गई हैं, क्या फोर्स दिया गया है, क्या फोर्स दिया है तब तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देंगे, नहीं दिया है तो ये एनर्जी वाला फॉर्मूला लगाएंगे वर्क डन कैलकुलेट करने के लिए। ये चीज क्लियर हो गया? अगर क्लियर हो गया हो तो आगे बढ़ते हैं। बोल रहा है कि what is the work to be done to increase the velocity of a car from 30 kilometre per hour to 60 kilometer per hour and if the mass of the car is 1500 kg। यहां पर इस क्वेश्चन में जो कुछ भी बताया इसको मोटा मोटा यहां समझाने की कोशिश करता हूं। ये कार जो तुम्हारे सामने येलो कलर की खड़ी है, ये इसका वजन है 1500 किलो, ठीक है, मास कितना है इसका 1500 केजी। अच्छा, और ये गाड़ी अभी चल रही है और जिस स्पीड से चल रही है यानी इसका इनिशियल वेलोसिटी हमने दिया है 30 किलोमीटर पर आवर। मतलब शुरुआत में 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है। आपको काम क्या करना है, आपको इसको 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भगाना है। ठीक है, अभी ये कार 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है, आपको 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भगाना है सेम कार को जिसका मास 1500 केजी है। ठीक है, अभी ये रियलिटी है, मतलब इतनी स्पीड से ये कार चल रही है, हमें इतनी स्पीड से कार चलानी है और 30 किलोमीटर पर आवर से 60 किलोमीटर पर आवर ले जाने में कितना काम हुआ, कितना वर्क डन हुआ, यही इस क्वेश्चन में पूछ रहा है। वर्क डन कैलकुलेट कर दो या कितनी एनर्जी लगेगी ये भी कैलकुलेट अगर कर दिया तो आसानी से इन दोनों का आंसर हमें मिल जाएगा। ठीक है, तो हम दो काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करेंगे, एक इस केस में, एक इस केस में, और फिर टू वाले का जितना रिजल्ट आएगा वो वन को माइनस कर देंगे। ठीक है, क्यों? क्योंकि हमें पता है ना ये इतना इस समय इस स्पीड से जब कार चल रही है तो वर्क डन कितना है, और इस स्पीड से जब कार चल रही है तब वर्क डन कितना है। इस वाले में से ये माइनस कर दोगे, आपका इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए करना स्टार्ट करते हैं। कैसे करोगे, सबसे पहले ये देखो, हम पहला वाला केस लेते हैं। ठीक है, फर्स्ट केस जिसमें मास कितना है हमारा, हमें पता है 1500 केजी, राइट। और जो वेलोसिटी हमें पता है, जो वेलोसिटी हमें मिली है यानी इनिशियल वेलोसिटी, वो कितनी है, वो है 30 किलोमीटर पर आवर। सबसे बड़ी दिक्कत तो यही है, किलोमीटर पर आवर में दिया है, इसको मीटर पर सेकंड में चेंज करना पड़ेगा तभी हम कैलकुलेट कर सकते हैं। मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, पहले 30 किलोमीटर है तो किलोमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए 1000 से मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, और नीचे आवर है तो आवर को सेकंड में चेंज करने के लिए 60 मिनट होता है एक घंटे में और 60 सेकंड होता है, राइट। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे तो हमारा जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा 30 यानी 3000 मीटर अपॉन 3600, ठीक है, 3000 मीटर, एक्चुअली एक और जीरो यहां पर लगेगा तो ये 30,000 हो जाएगा, क्योंकि एक किलोमीटर में हमें पता है 1000 मीटर होता है ना, तो और इसको अगर हम पॉइंट से हटाएं तो it will become 8.33 metre per second. ठीक है, आप इसको कैलकुलेट करके देख लेना, ये आने वाला है 8.33 मीटर पर सेकेंड। दूसरे केस में, अच्छा पहले इस केस में हम वर्क डन कैलकुलेट कर लेते हैं, कितना आएगा। ये काइनेटिक एनर्जी निकालनी है क्योंकि एनर्जी के बराबर ही वर्क डन होता है। ठीक है, तो half multiplied by M multiplied by V का स्क्वायर, राइट। तो ये आ जाने वाला है हाफ मल्टीप्लाइड बाई मास है 1500 केजी, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई वेलोसिटी है हमारा 8.33, दो बार मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि स्क्वायर है ना, 8.33, ठीक है। तो अगर इसको कैलकुलेट कर लें तो इनिशियल वेलोसिटी यानी गाड़ी जब 30 किलोमीटर पर आवर से चल रही थी तब कितनी एनर्जी लग रहा था वो हमें पता चल जाएगा, जूल में होगा आंसर, ठीक है। इसको कैलकुलेट करने के बाद जो भी आंसर आएगा। अच्छा, अब दूसरे केस में चलते हैं। इस केस में भी मास जो है हमारा वो सेम है 1500 केजी, ठीक है, और वेलोसिटी यानी फाइनल वेलोसिटी इसने दिया है 60, तो इसको भी हमें 60 किलोमीटर पर आवर दिया है, तो इसको भी हमें मीटर पर सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। ये कितना आ जाएगा, 60 मल्टीप्लाइड बाई 1000, ठीक है, अपॉन 60 इंटू 60, यानी साठ हजार, साठ हजार डिवाइडेड बाई 3600, राइट। हमारा जो आंसर आएगा कुछ 16.87 आएगा, ठीक है, 16.87 मीटर पर सेकेंड। तो अब हमारे पास एक मास और एक वेलोसिटी है जो कि मीटर पर सेकेंड में है। तो फिर से हम फॉर्मूला लगाएंगे। इस बार जो हमारा फाइनल जो 30 किलोमीटर सॉरी 60 किलोमीटर पर आवर पर जब गाड़ी चल रही है तो उस टाइम कितनी एनर्जी लगेगी, उस टाइम हमारी जो एनर्जी लगेगी, मास है 1500 मल्टीप्लाइड बाई हाफ, क्योंकि हाफ एम इंटू we होता है ना, तो 1500 मल्टीप्लाइड बाई हाफ मल्टीप्लाइड बाई 16.87 का स्क्वायर, यानी दो बार मल्टीप्लाई कर दो, इसका जो आंसर आएगा जूल में, ठीक है। आपको क्या करना है, ये जो वैल्यू आए इस वैल्यू में से इस वैल्यू को माइनस कर देना, मतलब आगे इसको रखना पीछे इसको रखना, जो आंसर आएगा वही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। मैंने आपको तरीका बता दिया, ठीक है, कैसे करते हैं ये भी बता दिया, आई होप अब आप कर लोगे, ठीक है। अब इस क्वेश्चन का आंसर मुझे एज अ होमवर्क कमेंट में चाहिए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या आया है। पूरा तरीका बता दिया, बस माइनस करना रह गया है आपको, राइट। अच्छा, अगर आपको समझ में आ गया हो तो अब हम चलते हैं पोटेंशियल एनर्जी की तरफ कि पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है। अच्छा, एक बात बताओ कि मान लो हमने स्प्रिंग को दबा दिया, जैसे इसमें दबाया है, तो स्प्रिंग क्या हो जाएगी, दब जाएगी। अच्छा, दबने की वजह से हमने फोर्स लगाया, हमने क्या लगाया, हमने फोर्स लगाया जिसकी वजह से ये दब गया, ठीक है। और जब दब गया है, जब छोड़ेंगे तो ये अचानक बड़ा हो जाएगा। बड़ा होगा, बिल्कुल होगा, क्यों? क्योंकि जब हमने दबाया तो हमने इसके अंदर एक तरीके की एनर्जी डिपॉजिट करी, अच्छा, तो work done by compressed spring, हमने जब दबाया तो हमने इसके अंदर एक एनर्जी डिपॉजिट करी, जिस एनर्जी की वजह से जब हम इसको छोड़ते हैं तो ये पूरा फैल जाता है। होता है ऐसा। अच्छा, एक और एग्जांपल लेते हैं, ये रबड़, रबड़ को हमने खींच लिया, ठीक है, हमने खींच लिया और खींचने की वजह से इस रबड़ के अंदर एक एनर्जी पैदा हो गई है और इस एनर्जी की वजह से होगा क्या, जब हम रबड़ को छोड़ेंगे तो बहुत तेज से चोट लगेगी हमें हाथ में, ठीक है, तो इस एनर्जी का वर्क डन हो जाएगा कुछ, राइट। तो एक तरीके की ये एनर्जी होती है जिसमें देखो हमने स्ट्रेच किया रबड़ को, स्ट्रेच करते ही इसके अंदर एक एनर्जी आ गई है जो कि जब हम छोड़ेंगे तो ये हमें चोट देगी। तो वो एनर्जी जो कि अपने पोजीशन की वजह से हो, ऐसे एनर्जी को हम पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। अच्छा, पोटेंशियल एनर्जी का एक फॉर्मूला है मेरे भाई, ये भी देखो पोटेंशियल एनर्जी भी वर्क डन के बराबर होता है। देखो अगर आपसे वर्क डन पूछे और वर्क डन पूछने के बाद मास दिया रहे और हाइट दी रहे तो यही फॉर्मूला लगाओगे, हमारा potential energy equal to M G H का। जैसे आप देख सकते हो न्यूमेरिकल 7 यहाँ पर दिया गया है, आप इसमें तीन चीजें देख पा रहे हो। कहा है कि find the energy possessed by an object of mass 10 kg। चलो इसमें तो इसने कहा है कि डायरेक्ट एनर्जी बताओ, पोटेंशियल एनर्जी बताओ, तब तो भाई हमारा वही फॉर्मूला यूज होगा पोटेंशियल एनर्जी का। क्या, EP equal to M G और एच, मास दिया है 10 kg, ठीक है, मास हमने दिया है 10 kg multiplied by g, acceleration due to gravity दिया है 9.8 मल्टीप्लाइड बाई और हाइट दिया है 6 मीटर। कहा क्या है इसने, इस एग्जांपल देखने की कोशिश करते हैं। एक बॉल है जो कि 10 किलो का है, हमने इसको ऊपर फेंक दिया, कितनी ऊपर, 6 मीटर तक। अब ये बॉल जब नीचे गिरेगा तो इसके अंदर कितनी पोटेंशियल एनर्जी होगी, तो कैलकुलेट करने के लिए मास यानी 10 और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानी 9.8 मल्टीप्लाइड बाई 6, तो हो जाएगा हमारा आंसर कितना हो जाएगा, 98 मल्टीप्लाइड बाई 6। चलो 98 को 6 से मल्टीप्लाई करते हैं, कितना हो जाएगा, आठ सोलह त्रि चौबीस, आठ चौक बत्तीस, आठ पंचालीस, आठ छंग अड़तालीस के आठ, हाथ है चार, नौ चौक छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, नौ छक चौवन, चौवन चार अट्ठावन, अट्ठावन यानी 588 joule, 588 joule. This is the energy, this is the energy possessed by an object of mass 10 kg when it is height of 6 meter. एक ऑब्जेक्ट जो 10 किलोग्राम का है वो 6 मीटर की हाइट में जाता है तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, 588 जूल। तो आई होप आपको ये वाला भी समझ में आया होगा और पोटेंशियल एनर्जी कैलकुलेट करना आ गया होगा। अब देखो यार, mg फॉर्मूले में पहले तो हमसे पूछ लिया था काइनेटिक एनर्जी, किसी किसी क्वेश्चन में काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू दी रहेगी, मास भी दिया रहेगा, आपसे केवल हाइट पूछेगा, तो आप इसी फॉर्मूले में यही पोटेंशियल एनर्जी रख देना, मास रख देना और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी रख देना, हाइट निकल आएगा। किसी किसी क्वेश्चन में पोटेंशियल एनर्जी दी रहेगी, हाइट दिया रहेगा, मास कैलकुलेट करना रहेगा, तो सेम फॉर्मूले में रखकर कर लेना। समझ में आया? बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अपने अगले टॉपिक पर। अब आते हैं इस चैप्टर के आखिरी फॉर्मूला की तरफ, that is formula number 4, rate of doing work is called power. भाई साहब पावर कैलकुलेट करने के लिए हमें आ सकता है इस चैप्टर में। अच्छा, पावर को डिनोट कैसे करते हैं? पी से, इसका एसआई यूनिट होता है वॉट. जेम्स वॉट के इज्जत सम्मान में इनका पावर का जो यूनिट है वो वॉट रखा गया है, इसको हम W से डिनोट करते हैं, ठीक है, W, capital W is equal to watt. अच्छा, अब ये जो W है ये क्या है? ये है वर्क डन, ये है वर्क डन, ठीक है, ये जूल में होता है, राइट। अब आता है टाइम, टाइम का जो स्टैंडर्ड यूनिट है ये है second, SI unit, that is second. तो अगर न्यूमेरिकल में हमें वर्क डन जूल में ना हो तो जूल में लाना पड़ेगा, अगर हमारा टाइम कहीं और है यानी मिनट में है या घंटे में है तो उसको सेकंड में लाना पड़ेगा, और पावर की जो यूनिट होती है वो W यानी वॉट होती है। इतना पता चल गया, P equal to W upon T, P equal to W upon T। Work done जब भी देखो, जब भी पावर कैलकुलेट करने के लिए देगा ना तो आपको ये वर्क डन का डायरेक्ट वैल्यू नहीं देगा, आपको हो सकता है मास दे दे और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी दे दे और हाइट दे दे। अब इस एमजीएच वाले फॉर्मूला से आप W निकाल सकते हो यानी वर्क डन निकाल सकते हो। आप चाहो तो इस वाले फॉर्मूला से, इस वाले फॉर्मूला से भी वर्क डन निकाल सकते हो, क्योंकि ये वाला फॉर्मूला काइनेटिक एनर्जी का है। किसका है? काइनेटिक एनर्जी का। और ये वाला फॉर्मूला है पोटेंशियल एनर्जी का, और हमें पता है एनर्जी हमेशा वर्क डन के इक्वल होती है, राइट। तो इस W की जो वैल्यू है अगर न्यूमेरिकल में ना दी रहे तो या तो MGH वाला फॉर्मूला लगाना या MV का स्क्वायर लगाना। जो वैल्यू दी रहेगी, MGH की तीनों वैल्यू दी है तो इन तीनों की वैल्यू रख के हम W निकाल लेंगे, या वेलोसिटी दिया है तो इसमें वैल्यू रख के हम इसकी वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है, W की। तो चलिए न्यूमेरिकल देखते हैं, तब आपको, आपको इजीली समझ में आएगा। इसने कहा है कि टू गर्ल्स, दो लड़कियां हैं जिनका वेट है 400 न्यूटन। देखो weight mass into acceleration due to gravity, दोनों को मिलाकर हम वेट कहते हैं, ठीक है। वेट दिया है 400 न्यूटन, दो लड़कियां हैं, दोनों 400 न्यूटन की वजनदार हैं, और climb a rope through a height of 8 metre, और ये दोनों 8, मतलब दो लड़कियां हैं, मान लो ऐसे ले लेते हैं, दो लड़कियां हैं, ठीक है, और ये दोनों लड़कियां एक रस्सी पे चढ़ रही हैं, इस रस्सी की हाइट है 8 मीटर, ठीक है। We name one of the girl A, एक को हमने ए कहा, दूसरे को हमने बी कहा, ठीक है।
Girl A takes 20 second, जो पहली लड़की है वो 20 सेकेंड लेती है, दूसरी वाली कितना लेती है, 50 सेकेंड लेती है। आपसे बोल रहा है what is the power expended by each girl. इस लड़की ने इस 8 मीटर रस्सी चढ़ने में कितना पावर लगाया और इस लड़की ने इस 8 मीटर की रस्सी चढ़ने में कितना पावर लगाया, बस आपको यही कैलकुलेट करना है। तो पहले केस में पावर कैलकुलेट करते हैं। पावर का फॉर्मूला हमें पता है work done upon time taken, ठीक है। और हमारे पास दिया क्या क्या है, हमारे पास वेट दिया है। देखो वर्क डन का फॉर्मूला ये भी हो सकता है एम जी और एच, मैंने जैसे बताया आपको। तो एम और जी दोनों मिलाकर इसने दिया है 400 न्यूटन। एम जी मतलब वेट होता है, तो वेट इसने दिया है कितना, 400 न्यूटन। अच्छा, उसके बाद इसने हाइट भी दे दिया है भाई साहब, हाइट कितना है, मीटर में है, ठीक है, 8 मीटर। अब पावर निकाल लो, वर्क डन, वर्क डन कितना हो जाएगा हमारा, टाइम, टाइम भी चाहिए ना हमें, टाइम पहली लड़की ने कितना लगाया, 20 सेकंड लगाया, 20 सेकंड। अब इस फॉर्मूले में रखने के लिए हमारे पास सारी वैल्यू है। एम जी की जगह हमने रख दिया 400 मल्टीप्लाइड बाई एच की जगह हमने रख दिया 8, और नीचे टाइम चाहिए जो कि है 20 सेकंड। तो कैलकुलेट करते हैं, 400 इंटू आठ हो गया हमारा 3200, और 3200 को मल्टीप्लाई करेंगे 20 से तो ये आने वाला है 164, ठीक है। और चूंकि पावर कैलकुलेट कर रहे हैं इसलिए वॉट में होगा 164 वॉट। अच्छा, दूसरी लड़की का कैलकुलेट करते हैं, ये तो पहली लड़की का था पावर, ठीक है। दूसरी लड़की सेम फॉर्मूला, पावर कैलकुलेट करना है तो वर्क डन चाहिए और टाइम चाहिए। वर्क डन में हमें इस केस में भी जो वजन है लड़की का वो सेम है 400 न्यूटन, ठीक है। और जो हाइट चढ़नी है वो भी सेम है 8 मीटर, ठीक है। टाइम दिया गया है 50 सेकंड लगा इसको चढ़ने में, तो पावर कितना लगा, तो सबसे पहले 400 को मल्टीप्लाई कर देंगे 8 से और डिवाइड कर देंगे 50 से, हमारे पास आ जाएगा 3200 divided by 50, this will become 64 watts, ठीक है। तो हमारी जो पहली लड़की थी उसको इतना पावर लगा इस रस्सी को चढ़ने में, और दूसरी लड़की को इतना पावर लगा। हमने सिर्फ पावर का फॉर्मूला रखा। इस वर्क डन, ये जो वर्क डन है ना, इस वर्क डन की वैल्यू डायरेक्ट नहीं दिया इसने, इसने वेट दे दिया और हाइट दे दिया, दोनों को मल्टीप्लाई कर लें हम, mg और h को मल्टीप्लाई कर लें तो mgh हो जाएगा, जो कि वर्क डन के बराबर होता है। तो वर्क डन नहीं दिया लेकिन पूरी वैल्यू तो दी है ना, हमें बस कैलकुलेट करके निकाल लेना है। So this is numerical number 8। अब हम चलते हैं अगले न्यूमेरिकल की तरफ, दैट इज न्यूमेरिकल नंबर 9। और इस न्यूमेरिकल में भी हमें पावर वाला फॉर्मूला लगाना है, यानी P equal to W upon T, इसी फॉर्मूले पर हम ये वाला न्यूमेरिकल भी सॉल्व करेंगे। देखो पढ़ते हैं ध्यान से क्या लिखा है। कह रहा है कि एक लड़का है जिसका मास दिया है, वेट नहीं दिया है। वेट क्या होता है? M और G के बराबर होता है, मास केवल अकेला M होता है, ठीक है। इसने कहा कि एक लड़का है जिसका मास 50 किलो है, runs up a staircase of 45 steps in 9 second. If the height of each step is 15 centimeter, find his power. हम G ले सकते हैं 10 मीटर पर सेकेंड। तो इसके लिए एक फिगर बनाते हैं। एक लड़का है, ठीक है, एक लड़का है ये रामू, और इसका मास दिया गया है 50 किलो। ये रामू का मास कितना है? 50 किलो। इसके सामने एक सीढ़ी है, ऐसे सीढ़ी है, ठीक है, ये इस सीढ़ी पर चढ़ रहा है और इस एक सीढ़ी की हाइट 15 सेंटीमीटर है। हर सीढ़ी की हाइट 15 सेंटीमीटर है, जो आपको यहां पर दिख रहा है ना, ये एक एक सीढ़ी, इसकी हाइट 15 सेंटीमीटर है एक सीढ़ी की हाइट, ठीक है। अच्छा, टोटल कितनी सीढ़ियां चढ़नी है इसको? टोटल चढ़नी है 45 स्टेप्स, ठीक है, 45 सीढ़ियां चढ़नी है और एक सीढ़ी की हाइट है 15 सेंटीमीटर। अब इस पूरे सीढ़ी को चढ़ने में अगर ये रामू जो है 9 सेकंड लगाता है, टाइम कितना लगाता है? 9 सेकंड, तो इसका पावर कितना होगा? पावर कैलकुलेट करने का, चलो सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। पावर कैलकुलेट करने का हमारे पास फॉर्मूला है जो हम सबसे पहले लिखेंगे, P equal to W upon T, यही फॉर्मूला है। W को हम MGH भी लिख सकते हैं, वर्क डन MGH के बराबर भी होता है, ठीक है। तो चलो पहले ये देखते हैं कि इस क्वेश्चन में हमें दिया क्या क्या गया है। मास दिया है 50 किलो, G की वैल्यू दी है 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। हाइट, हाइट यहां पर दिया तो नहीं गया है लेकिन इनडायरेक्टली दिया है। कैसे? हमें टोटल 45 स्टेप्स चढ़ने हैं और एक स्टेप 15 सेंटीमीटर का है। अच्छा, 15 सेंटीमीटर का है, इसको मीटर में पहले चेंज करना पड़ेगा और मीटर में चेंज करने के लिए हम 15 को 100 से डिवाइड कर देते हैं, तब ये जो पूरी वैल्यू आएगी ये हमारी मीटर में आएगी, ठीक है। हाइट कैलकुलेट करते हैं, 45 15 जा हो जाता है 675 divided by 100, this will become 6.75 metre. तो हमारे पास मास भी है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी भी है, हाइट भी है, तो W तो निकल जाएगा, और टाइम भी दिया है कि कितना समय लगता है, 9 सेकेंड लगता है, ठीक है, 9 सेकेंड। तो वैल्यू ये तुम्हारे सामने दिख रही है, ठीक है, ये अब बस इस वैल्यू को इस वाले फॉर्मूले में पुट करना है। तो पहले तो वर्क डन कैलकुलेट करते हैं, मास है 50 multiplied by acceleration due to gravity है 10 multiplied by height, total height है 6.75 मीटर, ठीक है। अच्छा, और टाइम भी नीचे लिखना पड़ेगा क्योंकि अपॉन टी है ना, तो टाइम है 9 सेकेंड। अच्छा चलो कैलकुलेट करते हैं, 15 टेंजा हो जाता है 500, 500 मल्टीप्लाइड बाई 6.75 और डिवाइडेड बाई 9, यही हमारा आंसर होगा और ये आएगा वॉट में। अब ये जो आंसर होगा ना, ये तब मिलेगा जब तुम 500 को मल्टीप्लाई करोगे 6.75 से और फिर डिवाइड करोगे 9 से। इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेना, आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा और उस आंसर की यूनिट क्या होगी, वॉट में होगी। क्यों? क्योंकि हमें क्या कैलकुलेट करना है, पावर कैलकुलेट करना है। तो इजी था ये भी, बस हमें फॉर्मूला में वैल्यू रखनी है, इससे ज्यादा कुछ नहीं करना है मेरे दोस्त। अब हम चलते हैं फॉर्मूला नंबर 5 की तरफ, जो कि इस चैप्टर का आखिरी फॉर्मूला होने वाला है। इसके पहले वाले फॉर्मूले में भी मैंने कहा था कि ये आखिरी है, but this is the final and last formula of this chapter, ठीक है। कॉमर्शियल यूनिट ऑफ पावर। अब बताओ कॉमर्शियल यूनिट ऑफ पावर से तुम क्या समझते हो मेरे दोस्त? पावर क्या होता है? पावर अगर हम अपने घरों में बात करें तो पावर मतलब हम बिजली समझते हैं, लाइट आती है इसको बोलते हैं पावर आ गई है ना। हमारे घरों में पावर को कैसे गिना जाता है, कॉमर्शियल यूनिट क्या है इसका? एक बात बताओ, बिजली का बिल जो आता है वो यूनिट्स में आता है, right. Commercial unit of power ये हमें यूनिट में मिलता है, यूनिट्स ऑफ एनर्जी में मिलता है, ठीक है। एनर्जी की यूनिट होती है। मान लो हमने एक यूनिट खर्च किया तो एक यूनिट के बराबर हमें पैसा देना पड़ेगा। जैसे मैं अपने घर की बात करूं तो इस महीने मैंने 150 यूनिट खत्म किए हैं बिजली के, ठीक है। और एक यूनिट 7 रुपए का आता है, 7 रुपए गवर्नमेंट का चार्ज है, तो 150 मल्टीप्लाइड बाई 7 इतना पैसा पे करना पड़ेगा मुझे इस महीने का बिल, ठीक है। तो हमारे घरों में जो कॉमर्शियल यूनिट ऑफ पावर होता है वो यूनिट में गिना जाता है, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या होना चाहिए कॉमर्शियल यूनिट ऑफ पावर का? इसका फॉर्मूला होता है एनर्जी मल्टीप्लाइड बाई टाइम, ठीक है। Energy multiplied by time. Energy को हम किलोवाट में गिनते हैं और टाइम को हम आवर में गिनते हैं। ये केवल कमर्शियल यूनिट ऑफ पावर के लिए है, अदरवाइज एनर्जी की यूनिट तो जूल होती है और फिर, अ, टाइम की यूनिट सेकेंड होती है, ये आपको पता है। लेकिन केवल commercial unit of power calculate करने के, क्योंकि हमारे घरों में हम वॉट में एनर्जी नहीं कैलकुलेट कर सकते, बहुत बड़ा बड़ा होता है, ठीक है। तो किलोवाट में हम एनर्जी कैलकुलेट करते हैं, हम हर सेकंड की एनर्जी नहीं कैलकुलेट कर सकते, हम घंटे की एनर्जी कैलकुलेट करते हैं घरों में। तो जो कॉमर्शियल यूनिट ऑफ पावर है वो कैलकुलेट किया जाता है एनर्जी मल्टीप्लाइड बाय टाइम से, ठीक है। मान लो तुमसे कहे कोई कि 1 यूनिट ऑफ एनर्जी किसके बराबर होता है, 1 यूनिट ऑफ एनर्जी। तो 1 यूनिट ऑफ एनर्जी जो होता है वो हमेशा 1 किलोवाट और मल्टीप्लाइड बाई आवर, यानी 1 किलोवाट आवर के बराबर होता है हमारा 1 यूनिट ऑफ एनर्जी। ठीक है, 1 किलोवाट आवर के बराबर। और हमने इसको कैसे कैलकुलेट किया? Energy multiplied by time. Energy kilowatt में रहेगा और टाइम हमारा आवर में रहेगा। तो ये मेन फॉर्मूला था कॉमर्शियल यूनिट ऑफ पावर का। कैसे निकालोगे commercial unit of power? Energy multiplied by time. तो चलो एक न्यूमेरिकल करते हैं, देखते हैं होता है कि नहीं। ये है 10th numerical of this chapter जो कि पावर के कमर्शियल यूनिट पर है। कह रहा है कि एक इलेक्ट्रिक बल्ब है जो कि 60 वॉट पावर, मतलब एनर्जी, 60 वॉट एनर्जी कंज्यूम करती है 6 घंटे तक पर डे। अब आपसे बोल रहा है कितने यूनिट्स ऑफ एनर्जी इस बल्ब ने कंज्यूम किए। एक बल्ब है, ठीक है, एक बल्ब है, इस बल्ब से रोशनी निकलती है 60 वॉट की। कितने वॉट की? 60 वॉट की, और 6 घंटा पर डे, 6 घंटा एक दिन में ये 60 वॉट लगातार जलता रहता है, 6 घंटे तक जलता है। अब हमें इसमें फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, कॉमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी निकालनी है ना हमें, तो कॉमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी यानी पावर कह सकते हैं हम उसको, और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा एनर्जी मल्टीप्लाइड बाई टाइम से। ठीक है, तो एनर्जी हमें किलोवाट आवर में चाहिए और यहां पर वॉट है, तो 60 वॉट को किलोवाट आवर में बदलने के लिए आप 60 डिवाइडेड बाई 1000 करेंगे। ठीक है, तो ये आएगा कुछ इसका आंसर 0.06। ठीक है, एक और जीरो आगे लगेगा लेकिन इसको हम इग्नोर कर सकते हैं, तो 0.06 किलोवाट, राइट। तो एनर्जी हमने निकाली कितनी, 60 वॉट को हमने जब किलोवाट में चेंज किया तो ये आ जाएगा 0.06 किलोवाट मल्टीप्लाइड बाई टाइम दिया है 6 घंटे, 6 घंटे, और टाइम हमारा आवर में ही होना चाहिए तो ये सही है। तो इसको हम डिवाइड, अ, मल्टीप्लाई करते हैं 0.06 को 6 से, तो इट विल बिकम 0.36, और किलोवाट और आवर मिलके हो जाएगा किलोवाट आवर। किलोवाट आवर को हम यूनिट भी कहते हैं ना, तो हम 0.36 यूनिट्स ऑफ एनर्जी, ये इतनी एनर्जी कंज्यूम करता है एक दिन में। एक दिन में ये बल्ब अगर 6 घंटे तक जलता है तो इतनी एनर्जी कंज्यूम करेगा। ठीक है, तो this was the numerical. So I hope कि आपको ये पूरा वीडियो जो हमने एनिमेटेड एनिमेशन के थ्रू आपको समझाया वो समझ में आया होगा, और इस चैप्टर के सभी फॉर्मूला आपको ऐसे उंगलियों पर याद हो गए होंगे, और इन फॉर्मूले पर Numericals कैसे करोगे ये भी समझ में आ गया होगा। So this is all about from my side, और अगर किसी भी तरीके की कोई भी जानकारी छूट गई है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में Educational Hix के साथ, तब तक ख्याल रखिए अपना, अपनों का। Bye bye, take care, love you all, जय हिंद।